कर सकते हैं। के पीछे आपको तीस रुपये मिलेंगे, छः के पीछे कितना मिलेगा आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं, तीन हज़ार रुपये का होगा। और एक दुकान वाला कम से कम गांव में भी ये सौ से प्लस खरीद लेगा। अब काफ़ी लोग बोलेंगे भाई साहब ऐसी कौन सी चीज़ है जिसको हम इतना सारा सेल कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, आप जिस गांव तो दोस्तों कैसे हो, आज के वीडियो में अगर दोस्तों आप गांव में रहकर कोई ऐसे बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं जिसमें आप घर बैठकर पैसा कमा सकते हैं, गांव से पैसा कमाना चाहते हैं, तो मैं आज के वीडियो में top five business idea, top four sorry business idea बताऊंगा जिसमें आप गांव से लो प्राइस से स्टार्ट कर सकते हैं। और दोस्तों इसमें जो बिजनेस आइडिया का मैं तरीके बताऊंगा वो एकदम अनोखे होने वाले हैं, क्योंकि इस तरह का तरीका आपको ना तो यूट्यूब पर बताता ना कोई ऑफलाइन बताता, क्योंकि दोस्तों सब लोग यहाँ पर बोलते हैं जॉब कर लो, लेकिन मैं बोलता हूँ आप एक अच्छा बिजनेस कर लो, क्योंकि आप लाइफ चेंज हो जाएगी। क्योंकि एक बिजनेस आप करते हैं ना तो पर मंथ का आप कम से कम तीस हजार रुपये से प्लस ही कमाओगे, जो मैं इस वीडियो में बताऊंगा जो आप सही तरीके से करते हैं। काफ़ी लोग बोलते हैं हम जॉब करते हैं, हम बिजनेस नहीं करना चाहते, लेकिन दोस्तों आप छोटा सा भी बिजनेस करोगे जॉब से आगे जाओगे, मैं गारंटी बोल रहा हूँ। क्योंकि दोस्तों जॉब एक आपको देखिए कभी भी इतना नहीं देगी जी आज बिजनेस, लोग बिजनेस करते हैं तो छोटे लेवल से स्टार्ट करते हैं, बड़े लेवल तक जाते हैं। क्योंकि मैं बोलता हूँ वो वीडियो कंप्लीट देखना। और चलिए दोस्तों आज का टॉप फोर है बिजनेस आइडिया मैं स्टार्ट करूंगा। उससे पहले छोटी सी बात करना चाहूँगा, चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह का बिजनेस आइडिया, क्योंकि कभी हो सकता है आपके कोई काम का बिजनेस आइडिया आ जाए जिसके थ्रू आप पैसा कमाने लग जाओ और उसके बाद मेरी वीडियो देखना, thank you भी बोल सकते हो आप, क्योंकि चैनल सब्सक्राइब होगा तभी आप इस वीडियो को देखकर आगे का आने वाला वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करेंगे। अब दोस्तों देखिए ये टॉप फोर बिजनेस आइडिया सब चलने वाले कोई भी नहीं है, मैंने बहुत ही ढूंढे और गांव में ये चल सकते हैं। काफ़ी लोग बोलेंगे भाई इससे हमें किस तरह से कमाएंगे कर सकते हैं, तो भाई साहब मैं पूरा तरीका बताऊंगा, ठीक है। तो वीडियो ध्यान से देखना तभी आपको समझ आएगा। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमारे जो लिस्ट में फर्स्ट आता है और दोस्तों लास्ट वाला भी बहुत ही बढ़िया है, जो गांव से आप करते हैं तो बहुत ही चल रहा है, क्योंकि इसमें गांव में बहुत ज़्यादा डिमांड है। तो चलिए पहले हमारा बिजनेस आइडिया है वो जूट बैग बिजनेस बनाने बिजनेस आइडिया। अब देखिए दोस्तों आपको पता है प्लास्टिक है बहुत ज़्यादा यहाँ पर कूड़े में फेंकी जाती तो प्लास्टिक ज़्यादा नहीं चलती, तो जूट के बैग का बिजनेस आप बनाते हैं जूट के बैग तो बहुत ज़्यादा चलते हैं। अब इसमें देखिए दोस्तों कितना बजट लगेगा वो भी इस वीडियो में बताऊंगा और कौन से कौन से इसमें आप बैग का बना सकते हैं वो भी इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले देखिए ये बिजनेस आइडिया देखिए बहुत ही ग्रोथ लेवल है ये, जो आप जूट का बैग, जूट बैग का बिजनेस आप स्टार्ट करते हैं, अभी के आप स्टार्ट करते हैं तो आने वाले समय में इतना ग्रोथ बहुत आ जाएगा, क्योंकि आपको पता है पॉलीथीन यानी जो प्लास्टिक की थैली आती है वो बंद हो चुकी है और जूट का बैग है जो बड़ी बड़ी कंपनी है वो भी इस बनाने लग चुकी है। तो आप अगर ये नया बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो आने वाले समय में बिजनेस बहुत अच्छा चलेगा, जिसका आपका प्रॉफिट है वो अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों इसमें आप क्या क्या बना सकते हैं और कितना बजट होगा वो भी बताऊंगा। देखिए इसमें एक कैरी बैग है जो कि आप बना सकते हैं, लगेज बैग बना सकते हैं, उसके बाद बोतल बैग है, जैसे यहाँ पर पार्सल बैग है, बहुत सारे तरीके की थैली आती है, वो भी आप बना सकते हैं। अब इस बनाने का आपको देखिए काफ़ी लोग बोलते हैं भाई साहब इसमें लॉस भी हो जाए, कोई लॉस नहीं होगा, आप सही तरीका करना होगा और इससे सेलिंग करना होगा। और दोस्तों ये आप गाँव में रहते हैं तो, तो बहुत अच्छी बात है, आप गाँव से स्टार्ट कर सकते हैं। अब बेचना कैसे इसके, देखिए काफ़ी लोगों को यही दिक्कत आती है मेरे वाले वीडियो में, पता नहीं दोस्तों क्यों, लेकिन मुझे पर्सनल मैसेज आते हैं इंस्टा पे और व्हाट्सएप पे, लोग बोलते हैं भाई साहब इसको हम सेलिंग कहाँ से करेंगे, कैसे करेंगे। तो इस वीडियो में बताऊंगा आप सेलिंग इसे कैसे करोगे। तो चलिए दोस्तों इसमें आपको क्या करना, सबसे पहले आप अपने गांव में रहते हैं, उस गांव में आपको इसे प्लास्टिक जो जूट के बैग बना लेने। अब बैग बनाने के बाद आपको क्या करना, आपके पास तो कोई ना कोई एक दो चार सौ शेयर हो गए, उसमें कितनी सारी शॉप होगी, तो उस शॉप पर आपको जाना सैंपल लेकर, ऐसे नहीं जाना, सैंपल लेके जाना, सैंपल लेके करके दिखाना कि भाई साहब मैं ऐसे ऐसे बैग बनाता हूँ, आप चाहो तो मेरे कांटेक्ट करके मेरा बैग ले सकते हैं और मैं कम भाव में भी दूंगा, क्योंकि मैं गांव से बनाता हूँ और इससे मेरा क्या है मार्जिन में कम रखूंगा, तो अभी आपको मैं सेल कर दूंगा। तो इससे क्या होगा, आप पर एक ट्रस्ट बंदा बन जाएगा, यानी कि ट्रस्ट आप पर विश्वास आ जाएगा और विश्वास आने पर वो एक दो सैंपल खरीदेगा। अब एक दो सैंपल खरीदेगा, उसके बाद क्या है दोस्तों, अच्छा लगा तो वो बहुत आगे तक लेके जाएगा आपके पास और बहुत सारे बैग आज से खरीदेगा, तो आपकी सेलिंग बढ़ेगी, उसकी सेलिंग बढ़ेगी, तो आपका चलो वो तो एक दुकान वाले हो गए, ऐसे ऐसे दस दुकान आपके वाल हो गए कॉन्टैक्ट में आ गई, तो आप समझ लो यहाँ पर बिजनेस आपका चल पूरा है। लेकिन काफ़ी लोग यहीं पर काफ़ी लोग मुझे बोले कि भाई साहब इसके लिए मुझे बजट कितना चाहिए। इसके लिए देखिए साठ हज़ार से एक लाख एक लाख के बीच में आपका बजट है, तो आप इस काम को स्टार्ट कर सकते हैं और अच्छी तरीके से इसमें आपको बड़ी लेवल तक लेके जा सकते हैं। दूसरा दोस्तों, दूसरा आप बिजनेस आइडिया, इसमें ना तो कुछ भी नहीं बनाना है, सिर्फ बाहर से लाना बेचना है, बाहर से लाना बेचना है। प्रॉफिट बीस से तीस रुपये एक मिलेंगे और, और हर दुकान पर ये कम से कम सौ से प्लस नग लेंगे, यानी कि एक एक नग के पीछे आपको तीस रुपये मिलेंगे, छः के पीछे कितना मिलेगा आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं, तीन हज़ार रुपये का होगा। और एक दुकान वाला कम से कम गांव में भी ये सौ से प्लस खरीद लेगा। अब काफ़ी लोग बोलेंगे भाई साहब ऐसी कौन सी चीज़ है जिसको हम इतना सारा गांव में रहते हैं। थोड़ा सा मैं यहाँ पर लिख के दिखा दूँ, यहाँ पर देखिए थोड़ा सा इसको चेंज कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं समझा रहा हूँ लिख के, ठीक है, समझना दोस्तों ये बहुत मेहनत से। अब दोस्तों आप जिस गांव में रहते हैं, चलो यहाँ पर ये गांव आपका, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर गांव में एक तो ये चार पांच दुकान हो चुकी है, जिस जिस चीज़ की बता रहा हूँ चार दुकानें होगी, थोड़ा बड़ा गांव है तो चार दुकानें होगी। अब उससे दो किलोमीटर दूर आपका एक गांव है, ठीक है, तो कितना दो किलोमीटर दूर, ध्यान से वीडियो देखना, ऐसा कोई आपको समझाने वाला है। दो गांव है वहाँ भी चलो तीन दुकान ले लेते हैं, सौ पीस लिख रहा हूँ एक दुकान पे, ठीक है, सौ सौ पीस, सौ पीस, तीन दुकान पर तीन सौ पीस है और सौ सौ इसमें चार सौ पीस है, सात सौ पीस है, टोटल कितने, चलो सात सौ पीस, चलो ये हो चुके। अब इसमें पाँच किलोमीटर, ठीक है, पाँच किलोमीटर एक और गांव है जिसमें तीन चार दुकानें और है। ऐसे करके आपको कितने, पाँच गांव ले लेने, कितने, पाँच गांव, पाँच गांव ले लेने। और पांच गांव में जाने के बाद आपको कांटेक्ट करना, ठीक है। आप अपना एक कार्ड ले जाइए या अदरवाइज आप अपना नंबर दे दीजिए। अब नंबर आपको लिखना है, भाई साहब मैं इस चीज़ की जरूर, जो चीज़ ये रखता हूँ, और देखिए मैं बड़ी मार्केट से लाता हूँ तो आपको देखिए पिछले वाला आपको देखिए फोर्टी फाइव में दे रहा है तो मैं आपको चालीस में दे दूँगा, ठीक है। उनको बोला मैं चालीस में दे दूंगा। अगर वो अस्सी रुपये में आपको कोई सेलिंग कर रहा है, वो आपको बोलना दुकान वाले आपको कोई अस्सी रुपये में आप चीज़ ला रहे हो तो मैं साठ में दे दूंगा, बीस रुपये का आपको डिफरेंस हो गया। तो वो बोलेगा मेरे दो सौ पीस कर दो। अब यहीं पर आपका मुनाफा स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। थोड़ा सा भाई साहब पेज को मैं ऐसे कर, अब दोस्तों लोग बोलेंगे भाई साहब ऐसा कौन सा बिजनेस है जो आपने इतना बता दिया है और इतना हमें समझा भी दिया है, लेकिन हमें बिजनेस के बारे में नहीं पता है हमें करना क्या होगा, ठीक है। भाई साहब माइक हिल रहा है। तो अभी दोस्तों मैं दिखा दूं आपको ईयरफोन का बिजनेस। मेन मेन ईयरफोन है, उसके साथ आपका क्या क्या रख सकते हैं। चलो ईयरफोन, जो मोबाइल के कवर, चार्जर, टाइप सी और इस तरह से आपको प्रोडक्ट रखने हैं। अब दोस्तों ईयरफोन की मैं बात करूँ ना, मैं दिल्ली गया था एक बार, दो तीन बार वैसे गया, लेकिन एक बार मैं गया तब तीस रुपये मुझे ईयरफोन बोला कि लेके जाओ, तीस रुपये में ओनली फॉर वही ईयरफोन मैं मेरे गांव में गया था सौ रुपये का था। कितने का? सौ रुपये का। सत्तर रुपये का यहाँ से वहाँ से यहाँ महंगा था। अब लोग बोलेंगे भाई साहब हम इतनी चीज़ के लिए दिल्ली कब जाएंगे? आपको दिल्ली नहीं जाना है, आपके एरिया में आप रहते हो पचास सौ किलोमीटर दूर कोई बड़ा शहर होगा, वहाँ पर आपको कांटेक्ट करना है कि मैं ऐसे ऐसे शॉप करना चाहता हूँ घर पे और इसे ऑन, आ, जो होलसेल मार्केट में सेलिंग करना चाहता हूँ। तो इससे क्या होगा, आपका थोड़ा बहुत दिल्ली से महंगा देगा, लेकिन आपके लिए प्रोडक्ट कोई नामुमकिन नहीं। वहाँ से आपको चार्जर खरीदना है, पहली बात है। उसके बाद ईयरफोन है, ब्लूटूथ है, वैसे बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन मैं इसका फुल वीडियो चाहिए तो आपको मैं कमेंट कर देना, मैं फुल वीडियो बना, बहुत सारी चीज़ आपको खरीद लेनी। अब पांच ही गांव में आपको पहले घर पे लाना है, उसके बाद पांच ही गांव में जाकर इसका थोड़ा थोड़ा सैंपल दे के आना है और इतनी इतनी बेच के आनी है और आपका कॉन्टैक्ट कर लेना। इस तरह से आपको चार पाँच गाँव में जाना है तो कॉन्टैक्ट हो जाएगा, तो आपके आने वाले समय में वो सामने से आपको कॉल करेगा, भाई हमें चीज़ वो चाहिए और हमें प्लीज़ हमें दे दो। तो दोस्तों ये हो चुका एक और बिजनेस, ठीक है। दोस्तों बिजनेस पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो हमारा तीसरा आता है, ठीक है, ये दोस्तों हर गांव में चलेगा और ठंडी के मौसम में बहुत ज़्यादा ये बिजनेस चलेगा जो आप कर लेते हैं। अभी के टाइम पर ठंडी में वीडियो शूट कर रहा हूँ, ठंडी में बहुत ज़्यादा ये बिजनेस चलेगा और ये गांव में बहुत ज़्यादा चलेगा। अगर थोड़ा बहुत भीड़ भाड़ वाला इलाका है और कहीं लोग बाहर से घूमने आते तो, तो बहुत ही ज़्यादा चलेगा। और दूसरी बात, ये बिजनेस आप कहीं हाईवे पर करते हो, एक हाईवे हाईवे पे करते हो ना, तो भी ये बिजनेस मैं लिख के दे सकता हूँ अभी के टाइम पर ये बिजनेस इतना ज़्यादा चलेगा जो आप हाईवे पर कहीं पर ये बिजनेस कर देते हैं तो, ठीक है। अब काफ़ी लोग बोलेंगे भाई साहब क्या बिजनेस हमें बता दो, तो ये बिजनेस हो जाता है हमारा कॉफ़ी शॉप, चाय शॉप, यानी कि टी शॉप।
टी शॉप, ठंडी में हम चाय पीते हैं, कॉफ़ी पीते हैं। तो दोस्तों मैंने हाईवे पर क्यों बोला, अब मैं आपको थोड़ा एग्जांपल देता हूँ। ये दो कि जैसे बड़ी बड़ी हाईवे होते हैं, वहाँ पर बड़े बड़े गाड़ी होती है, टर्बे होता है, ट्रक होते हैं वगैरह वगैरह, बसें होती है। वो क्या करते हैं, होटल पर स्टॉप लेते। अब अगर आपका अच्छा लोकेशन पर और अच्छी जगह है तो आपको वहाँ पर ट्रक की लाइन लगेगी। तो ये चाय और कॉफ़ी का बिजनेस है, एक नंबर चलेगा। और प्रॉफिट की बात की जाए तो कम से कम आप दो हज़ार रुपये तीन हज़ार रुपये आसानी से जो कमा सकते हैं, जो आप अच्छे तरीके से बिजनेस करते हैं। तो अदरवाइज नहीं कमाओगे, लोग अच्छे तरीके से करते हैं। तो मैं बता रहा हूँ सही में अच्छे तरीके से करते हैं तो ये बिजनेस बहुत अच्छा चलेगा। और आने वाले समय में आप इसी वीडियो पर आने के बाद thank you जरूर लिखेगा, भाई साहब क्या आइडिया दिया था ज़बरदस्त, ऐसा किसी ने यूट्यूब पर नहीं दिया। मैं कोई अवम बातें नहीं कर रहा हूँ, छोटे छोटे बता रहा हूँ, लेकिन ये बिजनेस बहुत इंप्रूवेबल है और काम के जो आप आने वाले समय में करते हैं। तो चलिए लास्ट वाला हमारा बिजनेस है, ये चलेगा गर्मी के मौसम में, ठीक है। अब काफ़ी लोग मैंने गर्मी का बोला सोचने लग जाएंगे भाई कूलर ऐसी पंखा, नहीं, इसमें से कुछ भी नहीं है। ये चलेगा ओनली फॉर शादियों की सीज़न में, और शादियों की सीज़न हमारे इधर आती है गर्मियों में, जब बहुत कड़ी धूप पड़ती है तो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर शादी होती है। काफ़ी लोग बोलेंगे भाई साहब ऐसा क्या है, इसका नाम मैं बता दूँ, चलो सापा हाउस। सापा हाउस में क्या क्या काम कर सकते हैं आपको मैं सबसे तरीके से बताऊँगा, ठीक है। चलो मैं यहाँ पर लगा देता हूँ माइक का, दोस्तों इसका थोड़ा डिटेल दूंगा तो आपका क्या मोटिवेशन होगा और आप इस बिजनेस को कर सकते हैं। चलो यहीं पर हम स्टार्ट कर देते हैं। तो मैं लिख देता हूँ दोस्तों, ध्यान देना, सापा हाउस, हाउस सापा हाउस में क्या क्या रख सकते हैं आप, ठीक है। शेरवानी, क्या शेरवानी, गाड़ी, गाड़ी नहीं, गाड़ी सजाने का होता है, आपको पता होगा, गाड़ी सजाने का डेकोरेशन, डेकोरेशन गाड़ी डेकोरेशन का सामान, लेकिन मैं यहाँ पर डेकोरेशन लिख देता हूँ। गाड़ी का डेकोरेशन करने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है और इनकम की बात की जाए एक गाड़ी सजाने के इक्यावन सौ रुपये तक का ले लेता है, और एक जो मेहनत लगती है वही लगती है, बाकी कुछ खर्चा नहीं इसमें ज़्यादा मैंने देखा है, ठीक है। दूसरा आप शेरवानी रख सकते हैं, जैसे कि आप भाड़ा भी दे सकते हैं, भाड़ा आएगा, अदरवाइज कोई परचेज करता है उसकी प्राइस भी मिलेगी आपको अच्छी खासी। इससे क्या आप गांव में इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है, क्योंकि बड़े बड़े लोग शहर में जाते हैं इसके, इस चीज़ को लेने के लिए, गाड़ी डेकोरेशन करवाने के लिए। अदरवाइज कोई पार्टी हो, डेकोरेशन सरप्राइज होती है, वो सब यहाँ पर गिफ्ट, चलो मैं लिख देता हूँ गिफ्ट, एक गिफ्ट भी बुकिंग जो पैक करवानी है तो बड़ी बड़ी शॉप पर जाना पड़ता है, क्योंकि छोटी मोटी शॉप पर ये नहीं मिलती। तो अगर आप ये गांव में करते हैं तो ये अच्छे तरीके से चलेगा, और दोस्तों चलेगा नहीं दौड़ेगा। और इसकी इनकम की बात की जाए तो आप बहुत ही ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं जो आप इस सापा हाउस को करते हैं, ठीक है। काफ़ी लोगों को ये कमेंट आएगा सापा हाउस हम कैसे करें, क्या बजट है आपका, इस बारे में फुल वीडियो चाहिए तो सिर्फ कमेंट बॉक्स में जाओ, वहाँ पर कमेंट कर दो। दोस्तों मिलते हैं इसी नेक्स्ट वीडियो में, टेक के जय हिंद, वंदे मातरम।